कभी कभी इंसान से अपनी तरक्की झेली नहीं जाती। उस तरक्की के रुआब में वो ऐसे फैसले ले लेता है कि उसका जीवन समझो बर्बादी की तरफ चला जाता है। आज की जो सच्ची घटना है वो ऐसे ही एक पति पत्नी की घटना है, जिसमें पत्नी तीन साल पहले अपने पति को छोड़ के गई थी, पति की ही वजह से, और उसी पति को मिलती है अयोध्या जी में। नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने utterpradesh के अयोध्या की सच्ची घटना। यहाँ पर छावनी नाव का एक जगह है जहाँ की ये सच्ची घटना है, जहाँ पर ये परिवार रहता है। परिवार में जो लड़का है यानी जो पति है, जिसका नाम है बजरंगी, और जिसकी पत्नी जिसका नाम है महिमा, दोनों की बहुत अच्छे से जीवन कट रहा है। लेकिन जो पति है बजरंगी, वो मेहनत मजदूरी कर कर अपने घर का भरण पोषण करता है। इसमें वो पत्नी महिमा उसका भरपूर सहयोग देती है। लगातार ये सिलसिला चलता है, लेकिन जैसे ही बजरंगी मेहनत करता है तो उसकी मेहनत रंग लाती है और वो बिजली बोर्ड में पहले तो खंबे वगैरह लगाया करता था, लेकिन धीरे धीरे उसमें उच्च पद पर लग जाता है। जैसे ही उसमें उसे कामयाबी मिलती है तो अब उसको उस चीज का घमंड आने लगता है। अपने घर वालों की कोई भी बात नहीं सुनता है, अपने पत्नी है उसे बिल्कुल नहीं देखता है, नहीं उसकी कोई बात सुनता है, और अब बाहर घूमने लगता है, फिरने लगता है, बाहर गैर महिलाओं के पास जाने लगता है। ये सिलसिला लगातार चला, लेकिन कहते हैं किसी भी बात का अंत समय तो आना ही होता है। वैसा ही इस सच्ची घटना में हुआ। जो बजरंगी है वो अपनी पत्नी से लड़ाई करता है और महिमा को घर से निकाल देता है। जैसे ही महिमा अपने मायके जाती है घर को छोड़कर, तो पति को लगता है कि अब वो आजाद परिंदा है, अब वो चाहे कुछ भी करे उसकी रोक टोक करने वाला कोई नहीं है। कहते हैं जो बुरा वक्त चलता है तो अच्छा वक्त भी चलता है, और अच्छा वक्त जब नहीं रहता तो बुरा वक्त भी नहीं रहता है। ऐसा ही इस केस में भी हुआ। पहले बजरंगी का बुरा वक्त था जो चला जाता है उसकी मेहनत से, और अब बजरंगी का अच्छा वक्त था जिसकी समाप्ति शुरू हो जाती है जैसे ही महिमा घर छोड़कर जाती है। लेकिन फिर भी उसे लगता है कि मैं तो बहुत कुछ हूँ, और वो अपनी जिंदगी जीता है। इधर महिमा अपने मायके पहुंच जाती है तो वहां पर भी उसका भरण पोषण होना मुश्किल था, क्योंकि मजदूर परिवार से थी, मजदूर परिवार में शादी हुई थी, और जब तरक्की पति को मिली तो उसने भी ठुकरा दिया। लड़की मेहनती थी, मेहनत करने की उसे आदत थी और वो घर पर नहीं बैठना चाहती थी। तभी पड़ोस में से उसकी भाभी ताई चाची अयोध्या जाती हैं खाना पीना बनाने के लिए, जो भंडारे वहां पर चलते हैं उनमें जाती हैं और भंडारे में वो पूड़ियां बेलती हैं, सब्जी बनाती हैं, जिसकी उन्हें चार सौ पाँच सौ रुपए की रकम मिलती है जो उनका मेहनताना होता है। वो भी उनसे कहती है कि मुझे भी अपने साथ ले चलो। फैजाबाद की रहने वाली थी, अयोध्या से थोड़ी ही दूरी पर ये फैजाबाद नाम की जगह है। वहां से वो उन महिलाओं के साथ दो तीन बार जाती है और जब वहां का सिस्टम देखती है तो वो देखती है कि एक व्यक्ति है जो भंडारा कराता है, हजार, पाँच सौ, ग्यारह सौ और दो हजार, ढाई हजार या पाँच हजार तक लोगों का भंडारा वो कराता है, उसका ठेका लेता था और खाना उन महिलाओं से बनवाता था और मुनाफा अपने पास रखता था। वैसा ही सिलसिला वो देखती है तो वो सोचती है कि जैसे ये करता है वैसे मैं भी कर सकती हूँ, क्योंकि जो वो व्यक्ति था भंडारा कराता था वो सौ, पचास, दो सौ लोगों का खाना नहीं बनवाता था, उनका ठेका नहीं लेता था, उन्हें वो वैसे ही छोड़ दिया करता था। अब यहाँ पर महिमा सोचती है क्यों ना इन सौ दो सौ लोगों का मैं खाना बनाऊं, खाना मुझे बनाना आता है, ठेका मैं भी ले सकती हूँ। और वो वैसा ही करती है और उन्हीं महिलाओं के साथ में मिलकर एक भंडारे का ऐसे ही एक व्यक्ति आता है, 200 लोगों का खाना वो स्टार्टिंग में बनाती है और उस भंडारे का खाना बनाने के बाद उनके साथ में बंटवाती भी है, पुण्य भी कमाती है और दाम भी कमाती है और अपनी जीवनी को अच्छे से जीने लगती है। अब सिलसिला लगातार चलता है, कई समय, काफी समय बीत जाता है। एक दिन उसका जो पति है बजरंगी, वो अयोध्या में सरयू नदी में स्नान करने के लिए और रामलला जी के दर्शन करने के लिए आता है। तभी वो देखता है कि सभी लोग भंडारा करा रहे हैं, क्यों ना मैं भी 200-400 लोगों का खाना बनवा देता हूँ। और वो जो व्यक्ति ठेका लेता है उससे मिलता है। तभी वो कहता है कि बताइए कितना खाना बनवाना है। तभी बजरंगी कहता है कि मुझे सिर्फ 400-500 लोगों का खाना बनवाना है। तभी वो जो ठेकेदार है वो मना कर देता है, कह देता है कि हम लोग इतने कम लोगों का भंडारा नहीं करते, आप कहीं और पर जाकर बात कीजिए। और जो व्यक्ति उस ठेकेदार से मिलाने के लिए लाया था तभी वो कहता है कि भैया आप चिंता मत करो, एक और दीदी हैं जो ऐसे ही भंडारा करती हैं, 100, 200, 400, 500 लोगों का वो भंडारा कर देती हैं, उनसे मैं आपको मिलवाता हूँ। तभी वो बजरंगी को लेकर सीधा महिमा के पास पहुंच जाता है। महिमा ने अयोध्या में एक कमरा ले रखा था जिसको बड़ी सी रसोई बना रखा था, वहीं पर राशन पानी था, वहीं पर गैस चूल्हे थे और वहीं पर काफी महिलाएं काम कर रही थी। वो जैसे ही सामने महिमा को देखता है तो उसकी आंखों से आंसू छलक जाते हैं, क्योंकि तहस में आकर उसने महिमा को तो निकाल दिया था, लेकिन कहते हैं पत्नी की कमी जीवन भर खलती है। बाहर वाली कितने दिन साथ दे सकती है, आखिर में तो पत्नी ही काम आती है। और इस बात को बजरंगी अब समझ चुका था, लेकिन बजरंगी उसके सामने अपनी आंखों को नम होने से रोक लेता है और उनसे कहता है, महिमा तुम यहाँ हो, मैंने तुम्हें काफी तुम्हारा इंतजार किया लेकिन तुम नहीं आई। तभी महिमा कहती है, इंतजार क्यों किया, तुम्हें मेरे घर का पता था, परिवार का पता था, तुम आ सकते थे, तुम मुझे लेने क्यों नहीं आए, ये तो सब बहाना है। तभी वो कहता है, नहीं गलती मेरी है, मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है, मुझे भंडारा करवाना है, क्या तुम कर दोगी?
तभी महिमा कहती है कि मेरा तो ये काम ही है, बिल्कुल क्यों नहीं करूंगी, बताइए आपको कितने लोगों का भंडारा करवाना है। तभी वो कहता है 400-500 लोगों का भंडारा करवाना है। तभी महिमा कहती है बिल्कुल आप, मैं आपको लिस्ट बना के दे देती हूँ, आप जाइए सामान ले आइए और मैं आपका भंडारा कर देती हूँ, सामान तैयार करवा देती हूँ। तभी वो कहता है कि क्यों नहीं, तुम भी मेरे साथ चलो। तभी महिमा कहती है अगर मैं तुम्हारे साथ लेने गई तो जो दुकानदार है वो मुझे देखते ही हजार रुपए का कमीशन मेरे नाम का काट देगा और तुम्हारी रकम में और पैसे बढ़ जाएंगे। तभी वो कहता है कोई बात नहीं, तुम मेरे साथ चलो, कट जाने दो पैसे, पैसे क्या कहीं और हैं, तुम भी तो मेरी पत्नी हो। इस बात को सुनकर महिमा को भी कुछ महसूस होता है और वो कहती है चलो ठीक है, और उसके साथ चल देती है। दोनों सामान लेकर आते हैं और बैठकर सारा भंडारे का खाना बनाते हैं। बनाने के बाद महिमा जो है एक पत्नी की तरह अपने पति के साथ भंडारा बंटवाती है और पूरा काम वहीं पर पूरा हो जाता है। उसके बाद बजरंगी कहता है तुम चलो घर चलते हैं। तभी महिमा कहती है मैं घर ऐसे कैसे जा सकती हूँ जब तक तुम मेरे माता पिता से नहीं मिलोगे, क्योंकि उसके माता पिता बहुत बुजुर्ग और गरीब थे। भैया भाभी के साथ वो नहीं रहती थी क्योंकि वो अपनी खुद की कमाई पर जीना चाहती थी। वो शादी के बाद अपने माता पिता पर, भैया भाभी पर बोझ नहीं बनना चाहती थी और वो अब वो अपने घर के लिए जाने के लिए निकलती है। तभी यहाँ पर जो बजरंगी है वो कहता है क्यों ना मैं तुम्हें घर छोड़ दूं, तो वो कहती है कोई बात नहीं चलो। तो वो दोनों घर साथ जाते हैं और जब बजरंगी की सास उसको देखती है अपने जमाई सा को, तो वो बहुत खुश हो जाती है और उनको देखकर काफी खुशी मनाती है और अपनी बेटी से पूछती है बेटा आज इन्हें रास्ता कैसे घर का मिल गया। तभी बजरंगी अपने किए हुए की माफी मांगता है और कहता है माँ जी मैं अपने साथ महिमा को ले जाना चाहता हूँ, अगर आपकी आज्ञा हो तो। तो उसकी माँ कहती है कि बेटा अपनी बेटी का घर बसते हुए कौन नहीं देखना चाहता, मैं तो बहुत खुश होंगी। तभी महिमा को अपनी माँ की इजाजत मिलती है, साथ ही साथ पिता की भी इजाजत मिलती है और वो अपने ही साथ काम करने वाली एक महिला से कहती है कि भाभी मेरी जो रसोई है उसे आप संभाल लीजिए और इस काम को अब आप आगे करिए। वो भी तैयार हो जाती है और उस काम को वो संभालती है और महिमा खुशी खुशी अपने घर चली जाती है। ये थी कहानी महिमा और बजरंगी की। यहाँ पर पता चलता है कि इंसान पर जब पैसे आते हैं तो इंसान हर किसी चीज को भूल सकता है, यहाँ तक अपनी पत्नी को भी। लेकिन कहते हैं साथ हमेशा जीवन साथी ही देता है, ना कोई बाहर वाली देती है और ना ही पैसा हमेशा साथ देता है। इंसान का वक्त इंसान से कटता है। कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बहुत जल्द फिर से आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक शेयर और एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।